Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता है कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिलें और उसके बाद में फिर आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो उसके लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा magnet brains में नहीं होता। Magnet brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग अपने एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छे से कर सकें, साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट्स और कंसेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेटर हो, क्लैरिटी ज़्यादा बेटर हो और आप अच्छा स्कोर कर सकें। एंड इसके अलावा आप इस नॉलेज की मदद से अपने करियर्स में अच्छा करें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोगों का भी अपना एक योगदान हो, अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही magnet brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। सो लास्ट सेशन तक हम लोगों ने जितने भी आपके योग आसन वगैरह हमारी class eleventh health and physical education की एन सी ई आर टी में दिए हुए थे, वो सारे योग आसन वगैरह हम लोगों ने देखकर ख़त्म किए हैं। आज उसके आगे हम अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे एंड आज से एक नया टॉपिक हम लोगों ने शुरू करना है जिसका नाम है pranayama. pranayama क्या होता है, इसमें डीप ब्रीथिंग का क्या मतलब है, मेडिटेशन वगैरह क्या होता है, इन सारी चीज़ों को हम लोगों को आज के सेशन में देखना है। इंटरेस्टिंग सेशन है, मज़ा आएगा, काफ़ी सारी नई नई चीज़ें हमको सीखने को मिलेंगी। एंड uh, सबसे बड़ी बात यह है कि ये बेनिफिशियल बहुत है एक स्टूडेंट के तौर पर, क्योंकि ये जो pranayama की टेक्निक्स हैं, डीप ब्रीथिंग और बाकी सारी चीज़ें, इससे मन बड़ा रिलैक्स्ड होता है, फोकस्ड होता है, शार्प होता है, तो हर स्टूडेंट वगैरह के लिए जो है ये कहीं ना कहीं फ़ायदेमंद होता है। एंड एडोलेसेंस में जो अब आप बड़े हो रहे हैं तो जो साइकोलॉजिकल इश्यूज आते हैं, जो मानसिक परेशानियां हैं, स्ट्रेस है, एंजाइटी है, उन सब चीज़ों को भी कंट्रोल करने में ये आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो ना सिर्फ आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल है बट कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसमें सीखी गई टेक्निक्स वगैरह की मदद से हम अपना काफ़ी ज़्यादा जो है भला कर सकते हैं, हम अपनी वेलबींग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। तो अब बिना किसी और वक्त गवाए हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं। Class eleventh health and physical education की हमारी एन सी ई आर टी, उसका chapter number six, yoga and its relevance in the modern times. And इसमें हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, pranayama. चलें शुरू करते हैं। तो pranayama में जो ये प्राण है, प्राण का मतलब अगर आप बेसिकली देखोगे तो प्राण का मतलब होता है श्वास, या फिर प्राणवायु भी कई बार इसके लिए बोला जाता है। श्वास या फिर जो ब्रीथ आपके अंदर जा रही है जिसके चलते आप जिंदा हो, इसके लिए प्राण या फिर प्राण या फिर प्राणवायु का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर जो प्राण शब्द है इसका मतलब क्या है, वाइटल फोर्स, वो फोर्स जो आपको जीवित रखे हुए है। और आयाम का मतलब क्या है, रिस्ट्रेंट, यानी कि उस फोर्स के ऊपर कंट्रोल करना, ये आपका pranayama कहलाता है। ठीक है जी। तो प्राणा वो वाइटल एनर्जी है जिसके बिना बॉडी जो है सर्वाइव नहीं कर सकती, और अब अगर इस एनर्जी के ऊपर आपका कंट्रोल होगा तो कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ को ज़्यादा अच्छे तरीके से मैनिफेस्ट कर सकते हो। ये बेसिकली pranayama के पीछे का एक डीप सेंस बनता है। pranayama में हम लोग करते ये हैं कि हम ये बेसिकली एक ब्रीथिंग टेक्निक है या फिर ब्रीथिंग टेक्निक्स होती हैं अलग अलग तरीके की, जिनकी मदद से आपके अब अंदर जो ये सो कॉल्ड वाइटल फोर्स जा रहा है, ये जो प्राण वायु आपके अंदर जा रही है, इसको हम लोग कंट्रोल करते हैं, इसको हम लोग रेगुलेट करते हैं। एंड इसके चलते जो है हमारा जो कंडक्ट है, हमारा जो बॉडी और माइंड के ऊपर एक कंट्रोल है, जो एक पकड़ है, वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है, ज़्यादा बेटर होती है। हम ज़्यादा बेटर तरीके से जो है बिहेव कर पाते हैं, ज़्यादा बेटर तरीके से हमारा अपनी फिजिकल एंड मेंटल फैकल्टीज़ के ऊपर कंट्रोल बढ़ता है। जो कंपल्सिव बिहेवियर है, जो आपकी कंपल्सिव हैबिट्स हैं, कंपल्सिव बिहेवियर वगैरह कम होता चला जाता है। It helps to improve uh, the uh, control over automatic respiratory mechanisms through the breathing patterns that generate energy and enhance emotional stability. तो वही बात कि अब क्योंकि देखिए क्या होता है, कुछ चीज़ें शरीर में ऑटोमेटिकली चल रही हैं, आप चाहो तो भी उनको रोक नहीं सकते। आपका दिल धड़क रहा है वो धड़केगा, आपकी इच्छा हो तो ठीक, आपकी इच्छा ना हो तो ठीक। अच्छा दिन है, बुरा दिन है, सही दिन है, गलत दिन है, जिस दिन से आप पैदा हुए, इनफैक्ट उसके पहले से जब आप कंसीव हुए थे तब से एक वक्त आया था जब दिल में धड़कन आई थी, उसके बाद से दिल धड़क ही रहा है, बंद नहीं हुआ। हो गया तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे। तो पॉइंट यह है कि अब ये ऑटोमेटिकली है, चलता ही रहेगा, इसका आप कुछ नहीं कर सकते। इसी तरह से आपकी जो ब्रीथिंग है, जो आप, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अपना कुछ और काम कर रहा हूँ, आप कुछ काम कर रहे हैं, खा रहे हैं, बैठ रहे हैं, हंस रहे हैं, बोल रहे हैं, सब चल रही है ज़िंदगी, मगर ब्रीथिंग रुकती नहीं है, ब्रीथिंग ऑटोमेटिकली आपकी चल रही है। तो कुछ फंक्शंस हैं बॉडी के जो ऑटोमेटिकली आपके चलते हैं, वो रुकते नहीं है, उसमें किसी भी तरीके का की रोक नहीं आती, उसमें किसी भी तरीके का आप ये कह सकते हैं किसी भी तरीके का ब्रेक नहीं लगता, ठीक। तो अब ये जो आपके कई सारे फंक्शंस हैं जो ऑटोमेटिक हैं, जो होते ही हैं, कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली होते चले जा रहे हैं, इसमें इन इनमें कोई ब्रेक वगैरह नहीं लगता। इन सारे फंक्शंस में से एक फंक्शन जो ऑटोमेटिकली चलता है वो है आपका रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म। चाहो ना चाहो सांसें नहीं रोक रोकी जा सकती हैं। आप रोकने की कोशिश करोगे तो बीस तीस सेकंड में समझ में आ जाएगा कि अगर रोकने की कोशिश करी तो क्या किया क्या हो सकता है। तो ये जो रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म है, बेसिकली होता क्या है, जब आप लगातार pranayama करते हैं, इसकी प्रैक्टिस करते चले जाते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आपके इस ऑटोमेटिक रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म को इंप्रूव करता है ब्रीथिंग पैटर्न्स वगैरह की मदद से। इसके चलते ये एनर्जी वगैरह जो है ज़्यादा मात्रा में जनरेट करता है और इसके चलते इमोशनल स्टेबिलिटी वगैरह जो है वो भी आपकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है। थोड़ा सा समझते हैं। देखिए हो क्या रहा है कि मैं अब आपसे बात कर रहा हूँ, अब मैं श्वास अपने अंदर ले रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ, मैं ब्रीथिंग वगैरह चल रही है, मेरा ध्यान भी नहीं है इसकी तरफ, मगर सांसें चल रही हैं। अब अगर मैं pranayama, अब इसमें ये जो ऑक्सीजन अंदर की तरफ जा रही है मेरे, अब ये जो एक आपका ऑटोमेटिक मैकेनिज्म है ये सेट है, लंग्स एक सर्टेन कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं, दिल एक सर्टेन रेट पे धड़क रहा है, तो अकॉर्डिंगली एक सर्टेन अमाउंट में ऑक्सीजन अंदर जा रही है और वो सर्टेन अमाउंट में जो ऑक्सीजन अंदर जा रही है वो फिर उसका वो जो है ब्लड में जाके मिलती है, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड वगैरह है वो आपके ऑर्गन्स, अलग अलग ऑर्गन्स तक पहुंच रहा है और एक सर्टेन एनर्जी लेवल जो है वो बना हुआ है। अब अगर मैंने pranayama शुरू कर दिया और मैंने ज़्यादा मात्रा में जो है श्वास खींचना शुरू कर दी, बार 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 मैं इसकी प्रैक्टिस कर रहा हूँ लगातार, मैं काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है अपने अंदर सांसें वगैरह जो हैं जितना मैं नॉर्मल ब्रीथिंग में करता हूँ उससे ज़्यादा जो है मात्रा में मैं श्वास वगैरह अंदर खींच रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ। ये सारी प्रैक्टिसेस वगैरह मेरी चल रही हैं। इसके चलते होगा ये कि अब आपका ये जो ब्रीथिंग पैटर्न था जो एक सर्टेन लेवल तक आपका ऑक्सीजन वगैरह अंदर खींच रहा था, धीरे धीरे इसकी एफिशिएंसी बढ़ती है। अब कॉन्शियसली भी वक्त के साथ में हो सकता है जब ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने के बाद में आपकी बॉडी इस सर्टेन ये जो बदलाव आ रहा है इनको एक्सेप्ट कर ले और आपका जो ऑटोमेटिक ब्रीथिंग है उसमें भी अब हो सकता है कि आपका ज़्यादा मात्रा में जो है पहले की अपेक्षा जो ऑक्सीजन वगैरह अंदर जाने लगे। फ़ायदा ये होता है इन सारी चीज़ों का कि अब आपका जो एनर्जी लेवल है वो बढ़ जाएगा। तो pranayama वगैरह के साथ में इस बात को ध्यान रखिएगा कि जब आप इसको करना शुरू करते हैं, जब आप करते हैं तब तो ये आपके अंदर एनर्जी वगैरह जनरेट करता ही है ब्रीथिंग पैटर्न्स की मदद से, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन जा रही है। मगर लगातार प्रैक्टिस करते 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 आप अपनी अपनी जो बॉडी है उसकी जो ब्रीथिंग कैपेसिटी है उसको बढ़ा भी देते हैं, तो फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली अनकॉन्शियसली भी जो ब्रीथिंग हो रही है उसमें वो कंपैरेटिवली ज़्यादा मात्रा में जो है ऑक्सीजन वगैरह अंदर खींचता है और उसके चलते आपकी बॉडी का एनर्जी का लेवल जो है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है। प्लस साथ ही साथ इसके चलते मन, मस्तिष्क, भावनाएं सब कुछ कंट्रोल में रहती हैं, तो इमोशनल स्टेबिलिटी जो है वो बहुत अच्छे से बनी रहती है। मानसिक तौर पर आप ज़्यादा जो है कंट्रोल्ड एंड कैलकुलेटेड रहते हैं, आपका अपनी मेंटल फैकल्टीज पे कंट्रोल है। भावनाओं में बह के एकदम से आ, आज मैं ऊपर आसमान नीचे वाली स्थिति में भी नहीं आते कि इतने ज़्यादा खुश हो गए कि इधर से उधर फुदकते फिर रहे हैं, और एकदम इतना भी दुखी नहीं होते कि पता चला आप तेरे नाम के राधे हो गए और एकदम आ, परेशान हैं, डिप्रेशन और एंजाइटी में जा रहे हैं, उस स्थिति में भी नहीं आते, या फिर कबीर सिंह बन गए हैं, वो वाली स्थिति भी नहीं होती। आप एक नॉर्मल जो है आपका बैलेंस बना रहता है। बुरे अच्छे हर तरीके की स्थिति में आप बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म नहीं होते हैं, कहीं ना कहीं आपकी मेंटल फैकल्टीज पे आपका कंट्रोल या कमांड ज़्यादा बेटर होता चला जाता है। तो pranayama एक तरीके से इसको, और ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे कह सकता हूँ, अमृत है अगर इसकी प्रैक्टिस की जाए लगातार। अगर इसका आप सेवन करते हैं, सेवन करना भी कहा जा सकता है, लगातार अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं, लगातार आप कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली सांसों का छोड़ना और ये जो आपका लेना है, इस ब्रीथिंग पैटर्न्स वगैरह के ऊपर काम करते चले जाते हैं, इसके बहुत चमत्कारी फायदे आपको अपने व्यक्तित्व में और पर्सनालिटी में देखने के लिए मिलेंगे। कहीं ना कहीं आप अपने आप अगर इसका मैं इनफैक्ट ये कहूँगा दस दिन पंद्रह दिन प्रैक्टिस करिए, रिलीजियसली जो है इसकी प्रैक्टिस करिए, और उसके बाद पंद्रह दिन पहले आप जो थे और पंद्रह दिन बाद जब आप निकल कर आएंगे आपको उसमें एक ड्रामेटिक डिफरेंस समझ में आएगा। तो ये एक पर्टिकुलर चीज़ है, आप योग आसन रेगुलर करें ना करें, मगर pranayama एक, एक ऐसी चीज़ है जो बैठे बैठे की जा सकती है। तो इसके लिए इसमें हम हर एक इंसान को जो है अपना इन्वेस्ट करना चाहिए, हर एक इंसान को जो है इसमें कुछ ना कुछ एफर्ट अपनी तरफ से मारना चाहिए, कुछ ना कुछ इसमें अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए। अब कैसे किया जाता है pranayama वो हम देखेंगे, क्योंकि इसके फ़ायदे वगैरह के बारे में हम लोगों ने बातचीत कर ली है। तो pranayama का सिंपल सा मतलब क्या, ब्रीथिंग टेक्निक्स होती हैं, ब्रीथिंग प्रैक्टिसेस होती हैं, जिसके चलते ब्रीथिंग पैटर्न्स वगैरह को इन्हांस किया जाता है, बॉडी का एनर्जी लेवल को बढ़ाया जाता है, मेंटल स्टेबिलिटी ज़्यादा बेटर हासिल की जाती है। कौन कौन सी टेक्निक्स वगैरह होती हैं उस पर बात करते हैं। एक टेक्निक होती है जिसमें तीन प्रोसेस या तीन स्टेप्स किए जाते हैं। एक होता है पूरक, दूसरा होता है रेचक और तीसरा होता है कुंभक।
तो पूरक, रेचक, कुंभक, ये जो एक आपका pranayama के फेजेस वगैरह हैं, इन तीन चीज़ों को एक साथ इकट्ठा एक के बाद एक सीक्वेंस में जो है किया जाता है। और ये एक बहुत बेसिक pranayama है, इसके बड़े फायदे होते हैं। तो थोड़ा सा अब इसको देखते हैं, इसमें क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। चलें तो सबसे पहले पूरक की बात करते हैं। पूरक क्या होता है, उसके बाद में फिर रेचक क्या होता है और कुंभक क्या होता है, तीनों को फिर इकट्ठा हम लोग समझेंगे। देखते हैं सर। तो pranayama के जो वेरियस फेसेस हैं, जिसमें पूरक है, रेचक है और कुंभक है, एक एक करके इनको देखते हैं। सबसे पहले पूरक की बात करते हैं। पूरक में क्या होता है? In Purak inhalation is very gentle and deep with full awareness, यानी कि पूरक में आप बेसिकली श्वास को जो है अंदर की तरफ खींच रहे हैं, आप श्वास को इनहेल कर रहे हैं, सांस अंदर की तरफ ले रहे हैं, बहुत जेंटली आप इसको लेते हैं, बहुत डीपली आप इसे लेते हैं। मतलब ये कि आप जितना हो सके उतनी ज़्यादा सांस खींचते हैं, मगर आराम से, जैसे यानी कि कुछ इस तरह से। अब इसमें जितना आपकी क्षमता है उतनी सांस आपने खींचनी है, मगर बहुत आराम से आपने जो है सांस इसमें खींची है, बहुत ज़्यादा एफर्ट डाले बिना, बहुत जेंटली आपने सांस खींची है, बहुत बहुत डीप सांस आपने खींची है और पूरी अवेयरनेस के साथ में आपने जो है सांस खींची है। यानी कि एक यह है कि आपसे भी मैं बात कर रहा हूँ, इतनी देर से हम हम लोग जो है डिस्कशन वगैरह कर रहे हैं, इसमें भी मैं सांसें ले रहा हूँ, मगर इन सांसों को लेकर मैं अवेयर नहीं हूँ। ये सांसें आ रही हैं, जा रही हैं, शरीर अपना काम कर रहा है, मगर एक बार रुक कर जब मैं कॉन्शियसली सांस लेता हूँ इस तरह से, अब ये जो सांस मैं ले रहा हूं पूरी अवेयरनेस के साथ मैं ले रहा हूं कि हाँ मैं श्वास ले रहा हूं। ऐसे एक जो है आप बातें करते हो फिर ये सांसें चल रही हैं, वो अनकॉन्शियस हो गई, आपका जो दिन में दूसरे काम करते हो उसमें सांसें चल रही हैं, वो अनकॉन्शियस हो गई, मगर एकदम रुक कर एकाग्रता के साथ में जानते हुए पूरी अवेयरनेस के साथ में आप जो सांस ले रहे हो उस सांस की यहाँ पर बात हो रही है। तो पूरक में जो इनहेलेशन होता है या पूरक में हम लोग बेसिकली सांस अंदर खींचते हैं, बहुत जेंटली खींचते हैं, बहुत डीप, जितना हो सके उतना ज़्यादा गहराई तक, और पूरी अवेयरनेस के साथ में, पूरी कॉन्शियसनेस के साथ में जो है आप इस सांस को लेते हो। इसमें अब जब आप पूरक करते हो, जब आप सांस ले रहे होते हो, तब आपकी चेस्ट जो है वो एक्सपैंड होती है। इसका जो अपर रीजन है, जिसको हम लोग कई बार क्लेविकुलर भी बोलते हैं, क्लेविकुलर रीजन जो है आपकी चेस्ट का या फिर आपका जो अपर पोर्शन है चेस्ट का, ये आपका एक्सपैंड होता है। कोस्टल और मिडिल रीजन जो है ये भी आपका, इसको भी एक्सपैंड होने में आपकी काफी ज्यादा मदद मिलती है, from the front to back and also sideways. और इसके अलावा साइड वगैरह में भी जो है काफी ज्यादा आप, आपका जो है एक्सपेंशन वगैरह होता है। तो कुल मिला के आपकी पूरी की पूरी चेस्ट वगैरह जो है इसमें एक्सपैंड होती है। इस एक्सपेंशन के चलते होता यह है कि अंदर की तरफ और ज्यादा इनर स्पेस वगैरह क्रिएट होता है, जिसके चलते नॉर्मल जो आपका अनकॉन्शियस सांसों में, अब जो बात कर रहा हूं आपसे इस वक्त में जो सांसें अंदर जा रही होंगी तो ये सांसें भी कहीं ना कहीं तो पहुंच रही हैं, मतलब इनके लिए भी जो स्पेस वगैरह वो क्रिएट किया गया। पूरक में अब आप जब इनहेल कर रहे हो कॉन्शियसली और उसके चलते आपकी चेस्ट वगैरह के अलग अलग पोर्शन वगैरह अच्छा खासा एक्सपैंड हो रहे हैं, इससे होता यह है कि आपके अंदर जो है लंग्स वगैरह, आपके अंदर जो है ज्यादा इनर स्पेस क्रिएट होता है, जिसके चलते लंग्स वगैरह में एयर जो है उसका इनफ्लो और ज्यादा बढ़ता चला जाता है, ज्यादा मात्रा में जो है अब आपके अंदर एयर वगैरह जो है जाने के लिए स्पेस बनता है। At the same time diaphragm contracts more and moves down towards abdominal cavity to the maximum. इसी वक्त में आपका डायफ्राम वगैरह जो है वो सब आपका कॉन्ट्रैक्ट करता है और अंदर की तरफ में जाता चला जाता है, एब्डोमिनल कैविटी की तरफ अंदर की तरफ में जो है मैक्सिमम जाता है। यानी कि जितनी सांस आप अंदर की तरफ लेंगे चेस्ट उतना एक्सपैंड करती है, डायफ्राम वगैरह अंदर की तरफ जाता है, अंदर इनर स्पेस वगैरह बनता है जिससे ज्यादा मात्रा में एयर वगैरह जो है जा सके। ये जो है आपका पूरक के वक्त में होता है। In this process muscles of the front wall in abdominal cavity and the perineal region are under pressure to move outwards and down outwards and downwards respectively. अब इस पूरी प्रक्रिया में जब आप ये पूरक कर रहे हैं उस वक्त में आपकी जो फ्रंट वॉल की मसल्स वगैरह हैं एब्डोमिनल कैविटी में और उसके आसपास का जो पेरिनियल रीजन वगैरह है उन पर प्रेशर पड़ता है कि वो अंदर आउटवर्ड जाएं और आपका क्या बोलते हैं डाउनवर्ड्स की तरफ जो है मूव करें। ये सारी प्रक्रिया का कुल मिला के मतलब इतना है पूरक में, जब आपने कॉन्शियसली सांस ली तो उसके चलते आपकी सांस आपकी जो आपका जो चेस्ट है वो एक्सपैंड होती है, पेट वगैरह थोड़ा सा अंदर की तरफ में जाता है एंड अंदर एक इनर स्पेस क्रिएट होता है और स्पेस के चलते ज़्यादा मात्रा में जो है एयर वगैरह आपके अंदर आती है। अब ये जब एयर ज़्यादा मात्रा में अंदर आएगी, ज़्यादा ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजन आपके अंदर आएगा, अब आपका ब्लड जो है ज़्यादा ऑक्सीजनेट होगा, कहीं ना कहीं इसके चलते एनर्जी का लेवल वगैरह बढ़ता है। तो पूरक जो है यहाँ पर आके अपना खत्म होता है। सिंपल सी बात, पूरक का मतलब क्या है, इनहेलेशन करना है, जेंटली और डीप करना है पूरी अवेयरनेस के साथ, चेस्ट वगैरह एक्सपैंड होगी, इस एक्सपेंशन के चलते ज्यादा इनर स्पेस क्रिएट होगा। जितना चेस्ट एक्सपैंड होती है डायफ्राम वगैरह जो है पेट वगैरह का उतना अंदर की तरफ में जाता चला जाता है, डायफ्राम वगैरह उतना अंदर जाता चला जाता है, एब्डोमिनल कैविटी वगैरह की तरफ में मूव करता है मैक्सिमम तक। एंड इस पूरी की पूरी प्रोसेस वगैरह में आपका काफी ज्यादा मात्रा में जो है ऑक्सीजन वगैरह आपके अंदर आके इकट्ठी होती है, जिसके चलते फिर आपका एनर्जी लेवल बढ़ता हुआ आपको महसूस होगा बाद में। अब इसके बाद में आता है कुंभक। कुंभक का मतलब होता है retention of the breath inside और आउटसाइड, यानी कि आपने जो पूरक में ये जो कॉन्शियसली सांस आपने अंदर ले ली थी, अब इसको या तो आपने अपने अंदर रोक के रखा है तो फिर ये भी कुंभक कहलाता है, और लेट से अगर आपने सांस छोड़ दी ताकत से, लेट से आपने सांस छोड़ दी इस तरीके से, अगर आपने सांस छोड़ दी उसके बाद आपने सांस रोक लिया, अब आप, आप, आप अंदर जो है सांस नहीं ले रहे हो, तो ये भी जो है कुंभक कहलाता है। तो आप चाहो तो श्वास को अंदर लेके रोक लो, या फिर आपने शरीर से श्वास को निकाल दिया उसके बाद में आपने इनहेलेशन रोक लिया है, दोनों चीजें जो है कुंभक कहलाती हैं। अगर आपने सांस ली और पकड़ के बैठ गए, ये चीज आपके जो इनर कुंभक कहलाती है, और अगर आपने सांस छोड़ दी और उसके बाद में फिर आप जो है सांस आप अंदर नहीं ले रहे हैं, आप इस पर पकड़ के बैठ गए, तो ये जो है आपका आउटर कुंभक कहलाता है। ध्यान रखिएगा इस बात, क्योंकि कुंभक का मतलब क्या होता है, रिटेंशन होता है ऑफ ब्रेथ इनसाइड और आउटसाइड। कुंभक को परफॉर्म किया जाता है जब भी हम लोग कोई बंध लगाते हैं, मूल बंध लगाते हैं या फिर उद्यान बंध लगाते हैं या फिर हमको जलंधर बंध करना है, ये सारे बंध वगैरह जब हम लोग कर रहे होते हैं तो उसके साथ में फिर जो है आपका कुंभक वगैरह लगाया जाता है। इससे होता यह है कि कहीं ना कहीं आपकी जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस वगैरह है इसमें काफी फायदा मिलता है और ये ज्यादा एफिशिएंट एक्सचेंज जो है आपके ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का करने में मदद करती है। मतलब यह कि जब आपने लेट से श्वास अंदर लेके रोक ली या फिर अगर आपने श्वास बाहर छोड़ के रोक दी, आप इस पर्टिकुलर स्टेट ऑफ माइंड में आप, आप इस पर्टिकुलर स्टेट ऑफ बीइंग में जो है आप रुके हुए हैं, आप श्वास अंदर है बाहर जा नहीं रही है, या फिर श्वास बाहर है अंदर आ नहीं रही है, दोनों कंडीशंस में होता यह है कि बॉडी की जो प्रोसेस चल रही है कि सांस जो अंदर आएगी, सांस जो बाहर जाएगी, इसमें फिर कितनी ऑक्सीजन है, कहां पे वो ऑक्सीजन जो है ब्लड में मिलनी है, कार्बन डाइऑक्साइड कितनी मात्रा में जा रही है, ये सारी चीजें जो एक्सचेंज होता है, ये एक्सचेंज जो है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ब्लड के साथ में और ये सारी चीजें, पूरा मैकेनिज्म जो है ये ज्यादा एफिशिएंट होता चला जाता है, ये ज्यादा बेटर होता चला जाता है। अब ये जो रेगुलेटेड ब्रीथिंग आप ले रहे हैं कुंभक में, जो आप ये रेगुलेटेड ब्रीथिंग कर रहे हैं, श्वास लेके रोक ली, बाहर छोड़ के जो है रोक दी, इस तरीके से जो आप अपनी ब्रेथ को रेगुलेट करते हैं, इसके चलते कुंभक में होता यह है, कुंभक इंश्योर करता है कि ऑक्सीजन वगैरह की सप्लाई जो है सफिशिएंट मात्रा में जो है आपके ब्रेन तक पहुंचे, और इसके चलते आप महसूस करते हैं कि आपका मन जो है वो शांत हो जाता है और ज्यादा एफिशिएंटली वर्क करने लगता है। आप चाहें तो उसको कर कर देखें, जस्ट अभी के अभी जो है श्वास अंदर लेके जितना हो सके रोक लें, उसके बाद में जब आपसे नहीं हो पाए तो उसके बाद में फाइनली आप श्वास को छोड़ें, उसके बाद में फिर श्वास को अंदर लेके रोक लें और फिर आप श्वास को थोड़ी देर में छोड़ें, तीन चार पांच बार करें, मन एकदम शांत हो जाएगा, एकदम आपका जो है फोकस जो भी चीज पर है उस पर आ जाएगा, दिमाग एकदम जो है आपका शांत हो जाएगा। तो ये जो रेगुलेटेड ब्रीथिंग है इसकी मदद से ऑक्सीजन की सफिशिएंट मात्रा में सप्लाई वगैरह जो है वो इंश्योर होती है और दिमाग बहुत एफिशिएंटली जो है काम करना शुरू करता है। तीसरी चीज होती है रेचक। Rechak assist in most in more efficient releasing of carbon dioxide. जिस तरह से आपका पूरक में आपने श्वासें अंदर ली थी, उसी तरह से रेचक में आप कॉन्शियसली सांसों को बाहर छोड़ते हैं। इसमें आप रेचक की मदद से ज्यादा एफिशिएंट तरीके से आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो है रिलीज होता है। रेचक की जो ड्यूरेशन होती है कहीं ना कहीं पूरक की अपेक्षा डबल मानी जाती है कि अगर आपने दो सेकंड या पांच सेकंड तक अगर आपने पूरक किया था, दो दो तीन सेकंड तक अगर पूरक किया था, तो रेचक को कम से कम आप जो है उसके डबल, दो सेकंड किया तो चार सेकंड, तीन किया तो छह सेकंड तक जो है खींचे। इसमें भी आप कॉन्शियसली जो है श्वासों को छोड़ते हैं ये, मगर ध्यान इस बात का रखते हैं कि जो रेचक का ड्यूरेशन होता है वो पूरक के ड्यूरेशन से जनरली जो है डबल रखा जाता है। The process of Rechak starts at the end of the Kumbhak when bandhas are released. अब आपने रेचक की प्रोसेस शुरू कब होती है? जब आपकी कुंभक, आपका जो कुंभक खत्म होता है, यानी जो भी आपने बंध लगा रखा है वो बंध आपने रिलीज किया। अब यहां तो सांस अपने अंदर रोक के रखी हुई थी या फिर सांस आपने बाहर छोड़ दी थी, जो भी है, कुल मिलाकर आपने एक बंध लगाया हुआ था, वो बंध जैसे ही आपने रिलीज किया उसी के साथ में जो है आपका रेचक शुरू हो जाता है। रेचक में आपका डायफ्राम जो है ऊपर की तरफ में पुश किया जाता है towards the cavity of chest, making the chest to contract. अब आपका जो डायफ्राम है इसमें ये ऊपर की तरफ में आपका मूव करता है चेस्ट की कैविटी की तरफ में, और उसके चलते आपका जो चेस्ट वगैरह है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। Slow and prolonged exhalation prescribed for the Rechak process is complete In completely pushing the carbon dioxide out of the lungs. आप जितना ज्यादा आप धीरे धीरे और एकदम प्रोलॉन्ग अपना रेचक करेंगे, यानी कि जिस तरह से आपने पूरक को धीरे किया था और जितनी हो सके उतनी श्वास अंदर खींची थी, इसी तरीके से अगर आप जितना धीरे हो सके उतना धीरे धीरे और जितने लंबे वक्त तक अगर अपने श्वास को बाहर छोड़ेंगे रेचक वगैरह रेचक वगैरह की मदद से, तो इसके चलते आपकी शरीर लंग्स में जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह होगा वो पूरा का पूरा जो है बाहर चला जाएगा, पूरा का पूरा वो बाहर इफेक्टिवली निकल जाएगा। तो ये जो तीन प्रोसेस हैं एक साथ की जाती हैं, पूरक, रेचक, कुंभक। पूरक में क्या किया जा रहा है, कॉन्शियसली सांस को अंदर लिया जा रहा है, ठीक है जी। कुंभक में क्या किया जा रहा है, श्वासों को रोका जा रहा है, और रेचक में क्या किया जा रहा है, श्वासों को कॉन्शियसली बाहर छोड़ा जा रहा है। ये जो है pranayama की एक टेक्निक होती है। अब अगली चीज जो आती है वो आती है योगिक योगिक डीप ब्रीथिंग। देखिए होता क्या है, ब्रीथिंग जब आप करते हैं तो तीन तरीकों से की जा सकती है। एक तो एब्डोमिनल ब्रीथिंग होती है, पेट से सांस लेते हैं, थोरेसिक जो आपकी है ये ब्रीथिंग होती है, थ्रोट वगैरह की मदद से जो आप सांस वगैरह लेते हैं, और तीसरी होती है कैविकुलर ब्रीथिंग। इसमें आप अपना जो ये आ, आपका जो कंधा है और आपका जो ये आ, जो आपका नोज वगैरह या फिर आपका जो ये गला वगैरह शुरू जहाँ पे शुरू होता है, या फिर आपकी जो चिन का नीचे लोअर पोर्शन है, इसके बीच में जो इतना इतना इलाका है गला, इसकी मदद से अगर आप सांस वगैरह लेते हैं तो उसको कैविकुलर कहा जाता है। तो तीन तरीके से आप ब्रीथिंग वगैरह करते हैं। एब्डोमिनल ब्रीथिंग करते हैं, पेट से सांस ले लेते हैं। दूसरा होता है थोरेसिक ब्रीथिंग वगैरह, इसमें आप थ्रोट वगैरह की मदद से सांस ले लेते हैं। तीसरी चीज होती है कैविकुलर ब्रीथिंग। आप करते क्या हैं, जब आप इन तीनों तरीके की ब्रीथिंग्स के कॉम्बिनेशंस की अलग अलग टेक्निक्स को अपनाते हैं तो या फिर इन तीनों ब्रीथिंग्स के कॉम्बिनेशन को यूज करते हैं, तो उसकी मदद से जो चीज निकल कर आती है उसको बोला जाता है योगिक डीप ब्रीथिंग। अब योगिक डीप ब्रीथिंग क्या होती है, जरा उसके बारे में हम लोग बातचीत करते हैं। चलें, तो योगिक जो आपकी ब्रीथिंग होती है, सबसे पहले इसमें हमको करना ये होता है कि हम लोग एकदम आपका पहले तो एक कंफर्टेबल पोजीशन में बैठते हैं, आलती बाल्टी मारकर आप बैठ जाइए। अब इसके बाद में जब आप इस पर्टिकुलर पोस्चर में, इस पोजीशन में कंफर्टेबल हो गए हैं, तो उसके बाद में इनहेल करना शुरू करिए डीपली, धीरे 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 जो है आप ऑक्सीजन का इंटेक अपने अंदर बढ़ाते जाइए। अब इसके लिए आप चाहें तो तीनों तरीके की जो आपकी ब्रीथिंग है उनके कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट में जब आप पूरी तरीके से जो है ब्रीथ करके जितना आपकी कैपेसिटी वगैरह है वहां तक अपने आप को ब्रीथ करके रखना है। इसके बाद में आपको एक्सहेल करना है। अब एग्जैक्टली जो प्रोसेस आपने अभी करी है ब्रीथिंग की, कि जितना हो सके आप एक कंफर्टेबल पोजीशन में बैठने के बाद में श्वास को अंदर खींच रहे थे, जितना ज्यादा खींच सकते थे खींच लिया, उसके तीनों आपकी ब्रीथिंग टेक्निक का इस्तेमाल कर कर उसके बाद में आपने जो है श्वास को बाहर निकाल देना है। यानी कि एग्जैक्टली जो आपने ब्रीथिंग की टेक्निक के लिए प्रोसेस इस्तेमाल करी थी उसका आप जस्ट जो है रिवर्स ऑर्डर आपको लगा देना है, जस्ट रिवर्स ऑर्डर में जो है ये चीज आपको कर देनी है। अब ये प्रैक्टिस चार से पांच बार आपको रिपीट करनी है। तो ये जो चीज है ये आपका योगिक ब्रीथिंग कहलाती है। क्या कर रहे हैं इसमें हम लोग, इनहेल, इस तरीके से आप जितना ज़्यादा जो है चार पाँच बार, सात बार, दस बार, पंद्रह बार, बीस बार जितना करेंगे तो ये आपका योगिक ब्रीथिंग कहलाती है। इसके अपने काफ़ी ज़्यादा फायदे होते हैं। अब इसी से रिलेटेड जो अगला अगली चीज़ आती है इसको बोलते हैं नाड़ी शोध pranayama. नाड़ी शोध pranayama में हम लोग करते ये हैं कि अपनी जो नाड़ीज वगैरह होती हैं इनको प्यूरिफाई करते हैं। इसको कई बार नाड़ी शोध pranayama को कई बार जो है अनुलोम विलोम के नाम से भी जाना जाता है। विलोम का मतलब होता है रिवर्स ऑर्डर में। अनुलोम में तो आप चलिए जो है श्वास को अंदर ले रहे हैं, विलोम का मतलब आप जिस तरीके से अभी श्वास को अंदर लिए थे उसी पैटर्न में उसके जो है उसको उसी पैटर्न में उसके रिवर्स पैटर्न में जो है आप उसको रिलीज कर देंगे। आप अनुलोम विलोम, वही बात यहाँ पे लिखी है कि ये जो अनुलोम विलोम है इसको अनुलोम विलोम इसलिए बोला जाता है क्योंकि अल्टरनेटिवली आप नॉस्ट्रल्स का इस्तेमाल करते हैं इनहेल करने के लिए और एक्सहेल करने के लिए इस pranayama में, और उसको कई बार इसकी मदद से नाड़ी शोधन होती है, नाड़ियां वगैरह जो हैं उनका शोधन या उनकी शुद्धि की जाती है। अब करते कैसे हैं? सबसे पहले आप एकदम रिलैक्स पोजीशन में बैठ जाइए, एक मेडिटेटिव पोस्चर में जो है बैठ जाएं, आलती पालती मार के बैठना बोलते हैं, सिंपल सी बात है। आप मेडिटेटिव पोस्चर में बैठ गए। अब अपना जो उल्टा वाला, अपने जो दोनों हाथ हैं उनको अपने घुटनों पर रखें। अब लेट से आपका जो उल्टा वाला हाथ है उसको ध्यान मुद्रा में लेकर आएं और अपने उल्टे वाले घुटने के ऊपर रख लें और ध्यान मुद्रा लगा लें। सीधे वाले हाथ को आप एक दूसरी मुद्रा में लेकर आते हैं, सीधे वाले हाथ को आप लाते हैं ना, नासाग्र मुद्रा में। नासाग्र मुद्रा में किया यह जाता है कि आपका ये हाथ है, दो आपकी जो उंगलियां हैं इनको ऐसे आप मोड़ लें और दो आपकी जो ये उंगलियां हैं इनको इस तरह से कर दें। ऐसे आप जो है ये जो मुद्रा बनाते हैं इसको नासाग्र मुद्रा बोला जाता है। इसके बाद में अब ये जो आपका अंगूठा है इसकी मदद से अपने राइट वाले नॉस्ट्रल को बंद करें और लेफ्ट वाले नॉस्ट्रल से जितना हो सके उतना ज़्यादा श्वास लें। इस तरीके से इस तरीके से करके आपको अपने लेफ्ट वाले नॉस्ट्रल से जितना हो सके श्वास लेनी है। याद रखिएगा शुरुआत जो है अनुलोम विलोम की हमेशा उल्टे वाले जो नॉस्ट्रल से उल्टे वाले नॉस्ट्रल से की जाती है। बस वही बात यहाँ पे लिखी है कि adopt Nasagra mudra of the right hand and Gyan mudra of the left hand, close the left nostril close the right nostril with the thumb. अब जो थंब है इसकी मदद से आपने राइट नॉस्ट्रल को बंद करके लेफ्ट नॉस्ट्रल से सांस लेनी है। अनुलोम विलोम की शुरुआत यहीं से होती है, इसमें गलती मत करिएगा, नहीं तो फिर इसके नेगेटिव या रिवर्स इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, उतना फायदा नहीं करता है आपके ऊपर। आप जितना हो सके आप अपना लेफ्ट नॉस्ट्रल से इनहेल कर लें, रोकिएगा मत उसे, उसके बाद में उसको आप दूसरे नॉस्ट्रल से एक्सहेल कर दें। मतलब ये श्वास लिया आपने, दूसरा आपका नॉस्ट्रल बंद किया, छोड़ दिया, इस तरीके से। अब यहां से श्वास ली, इसको बंद किया, छोड़ दिया। अब ये जो चीज है इसको नाड़ी शोधन प्रक्रिया या फिर अनुलोम विलोम बोला जाता है। ये प्रक्रिया जो है आपको करनी है। इसमें आप जो रेस्पिरेशन है उसका रेट स्लो रखें, डीप रखें और साइलेंट रखें, ज्यादा इसमें आवाज नहीं आना चाहिए। जहां तक हो सके इसको बंद करने के बाद में जो आप श्वास ले रहे हैं आवाज ना ही आए तो बेटर है, इतना डीप और इतना स्लो होना चाहिए।
इस तरीके से। उसके बाद में फिर इसको बंद किया। ना बहुत ताकत से आपने श्वास अंदर लेनी है, ना बहुत ता, ताकत से आपको जो है श्वास अपने को बाहर छोड़नी है। और ये प्रोसेस आप जो है करते रहिए, इनहेल और एक्सहेल अपना करते चले जाइए, करते चले जाइए, जितनी देर आप कर सकते हैं, दो मिनट, पाँच मिनट, सात मिनट, दस मिनट। इनफैक्ट मैं तो बोलूंगा अभी चाहें तो दो पांच बार कर कर देखिए, आपको दिमाग एकदम शांत हो जाएगा, सुन्न हो गया ऐसा समझ में आएगा। बहुत अच्छा लगता है इसको करने से, बहुत फायदा होता है, बहुत चमत्कारिक प्रभाव जो है ये आपके ऊपर दिखाएगा। तो ये अनुलोम विलोम या नाड़ी शोधन क्रिया कहलाती है। मेडिटेटिव पॉस्चर में बैठ गए, हेड और स्पाइन को इरेक्ट रखा है, आंखें बंद कर ली, आंखें बंद करने के बाद श्वासों पर ध्यान लगाया थोड़ी देर, उसके बाद में दोनों हाथ अपने घुटनों पर रख दिए, उल्टे वाले हाथ को ध्यान मुद्रा में लाके इस तरह से रख लिया, सीधे वाले को उठा के आपने क्या किया है, नासाग्र मुद्रा बनाई है। नासाग्र मुद्रा में क्या किया जाता है, दो उंगलियां ऐसी रहती हैं आपकी जुड़ी हुई, दो उंगलियां आपकी ऐसी मुड़ जाती हैं। आप ये सीधे हाथ की मदद से ऐसे रख के आ, सीधे हाथ का जो आपका ये आपका जो थंब है, अंगूठा है, इसको अपने सीधे नॉस्ट्रल पर रखकर सांस लेनी है। उसके बाद में इसको बंद करके सांस छोड़ देनी है, फिर सांस लेनी है सीधे वाले से, फिर यहाँ पर रख के फिर इस तरह से छोड़ देनी है। ये जो प्रक्रिया वगैरह है ये आप लगातार करते जाएं, जितनी देर कर सकें उतनी देर करें। बस इतना सा ध्यान रखना है कि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन स्लो होना चाहिए, डीप होना चाहिए, जहां तक हो सके बिना वॉइस के होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इसमें आवाज़ वगैरह नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अब इसके डूज एंड डोंट्स का ध्यान रखिए कि रेशो जो है हमेशा वन वन ऑन वन रखिएगा इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के बीच में। श्वास ली है तो इस तरफ छोड़ दीजिए, जितना श्वास इस वाले से लिए उतनी श्वास इस वाले से छोड़ना है। डिसबैलेंस मत करके छोड़िएगा कि यहाँ से श्वास ले ली और उसके बाद छोड़ दिया आपने, यहाँ से यहाँ से श्वास ले ली उसके बाद कुछ किया ही नहीं, इसको बंद करके श्वास छोड़ी नहीं है, ये नहीं करना है। वन ऑन वन आपको करना है, जितना श्वास यहाँ से अंदर लिए उतना यहाँ से छोड़नी है, जितनी यहाँ से अंदर ली उतना यहाँ से छोड़नी है। ये प्रक्रिया आपको करनी है। जहां तक हो सके किसी भी तरीके की कोई आवाज वगैरह आपको अपनी नाक से नहीं निकालनी है। तीसरा ये कि आपको अपने नॉस्ट्रल्स को बहुत हार्ड प्रेस नहीं करना। पता चला आप ऐसे एकदम से लेकर ऐसे छोड़ रहे हैं, ये हरकत मत करिएगा, इसका नुकसान होता है, ये फायदेमंद नहीं है। अब श्वास जो है हमेशा बहुत धीरे से लेनी है और बहुत धीरे से छोड़नी है, बहुत स्ट्रेस ना तो लेते में मारना है, ना बहुत ज्यादा स्ट्रेस जो है आपको श्वास छोड़ते में मारना है। इस बात का ध्यान अपने को खास तौर पे रखना है। बेनिफिट्स वगैरह क्या है, सबसे पहली चीज तो मन शांत हो जाता है और एकदम स्टीडी हो जाता है। कोई भी अगर आप विचार नहीं सोचना चाहते, अनशन कोई विचार दिमाग में आता नहीं है, आपका फोकस गजब का इंक्रीज होता है। और ये मैं मतलब इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि मैं अनुलोम विलोम खुद रोज प्रैक्टिस करता हूं। अपना जो भी आपने पढ़ना है, जो भी अगर कुछ काम वगैरह करना है, उसमें आपको कंसंट्रेशन या फोकस की जरूरत है, पंद्रह बीस मिनट पच्चीस मिनट अनुलोम विलोम करके बैठिए, इतना खतरनाक तरीके से मन लगेगा कि आपका ध्यान अगर आप चाहो तो कहीं नहीं जाएगा। कंसंट्रेशन बहुत गजब तरीके से जो है इनहेंस हो जाता है। ब्रेन के में जो है ब्लड सप्लाई वगैरह बढ़ जाती है। इसके अलावा लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर जो है आपके दोनों के दोनों ब्रेन के जो दोनों आपके लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर्स वगैरह हैं वो बढ़िया तरीके से आपका बैलेंस हो जाते हैं और क्लियर थिंकिंग होती है। अगर आप किसी एक पर्टिकुलर चीज पे फोकस्ड हो तो मान कर चलो कोई दूसरी चीज दिमाग में आनी नहीं है। अगर कोई विचार चल रहा है तो फिर उसी पे आप फोकस हो सकते हो, मनन कर सकते हो किसी तरीके से। आप फिर आपका दिमाग दस साल पुरानी बातें, पच्चीस साल पुरानी बातें, पचास साल बाद होने वाली बातें कुछ नहीं याद दिलाएगा, ना कुछ सोचेगा, ना कुछ अजीब अजीब से विजुअल इमेजिनेशन प्रोजेक्ट करेगा। जिस चीज़ पर आप फोकस हो उसी चीज़ पर आप फोकस कर सकते हो। इसके अलावा अस्थमा की समस्या है, एलर्जीज की प्रॉब्लम है, हाई या लो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है, सब खत्म हो जाता है। स्ट्रेस से स्ट्रेस होगा ही नहीं, स्ट्रेस रिलेटेड बात छोड़ दीजिए, स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। स्ट्रेस किस चीज को बोलते हैं आप भूल भाल जाओगे। हाइपर एक्टिविटी वगैरह जो है वो आपको देखने को मिलती है, इंसोम्निया वगैरह जो है वो चले, चला जाता है। और ब्रेन के, के रिस्पेक्ट में हाइपर एक्टिविटी की सुबह उठते ही अणछण विचार आना शुरू हो गए, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है, ऐसा लग रहा है मैराथन किए चला जा रहा है विचारों की, कुछ भी सोचे चला जा रहा है, ये सारी चीजें बंद हो जाती हैं। रात को नींद नहीं आती वो चला जाता है, क्रॉनिक पेन्स चले जाते हैं, एंडोक्राइन इंबैलेंसेस वगैरह खत्म हो जाते हैं, साइकोलॉजिकल कंडीशंस जहां एंजाइटी स्ट्रेस सब खत्म हो जाता है। ये मतलब कुल मिला के इतना समझ लीजिए कि संजीवनी बूटी है, अगर इसकी प्रैक्टिस सही तरीके से की जाए ये बहुत बहुत और बहुत भयंकर तरीके से इफेक्टिव है। इसलिए अनुलोम विलोम मैं बोलूंगा आप लोगों से कि जितना हो सके उतना ज्यादा उसकी प्रैक्टिस वगैरह करें। अब अगला आता है उज्जयी pranayama. अब उज्जयी pranayama में क्या किया जाता है उसके बारे में हम लोग थोड़ा बातचीत करते हैं, चलें देखते हैं सर। तो उज्जयी में हम लोग ये करते हैं, सबसे पहले तो आप पद्मासन में बैठ जाइए, अल्ती पल्ती मार के बैठ जाइए या सिद्धासन में बैठ जाइए, जैसे भी आपको ठीक लगे। इसके बाद में आपको अपना मुंह खोलना है। मुंह खोलने के बाद में आपका जो ये थ्रोट का रीजन है इसको आपको कॉन्ट्रैक्ट करना है, इसको आपको सिकोड़ना है। मुंह खोला, इसके बाद में अब इस तरीके से जो है आपका जो ये रीजन वगैरह है थ्रोट का, इसको आपको एकदम पकड़ना है, इसको टाइट करना है। इसको टाइट करने के बाद में फिर आपको दोनों अपने नॉस्ट्रल्स वगैरह से जो है श्वास वगैरह को अंदर खींचना है। अब जब आप इस तरीके से गले को टाइट करने के बाद में श्वास वगैरह को अंदर खींचने की कोशिश करते हैं तो एक अजीब सी आवाज़ होती है, तो वो आवाज़ वगैरह होगी, वो थोड़ा सा जो है एक पेक्यूलियर साउंड वगैरह होगा, उसका कोई इश्यूज नहीं है। अब आपको तब तक श्वास लेनी है जब तक आपका चेस्ट वगैरह पूरा थ्रोट से लेके आपका हार्ट और ये चेस्ट वगैरह पूरा हवा से भर नहीं जाता। उसके बाद में फिर आपने रुक जाना है और श्वास को रोक के रखना है, ठीक है। अब श्वास को रोक के रखने के बाद में उसके बाद में जितना आप देर तक आप रोक सकते हैं रोक के रखें, उसके बाद में जो है आपको एक्सहेल कर देना है, इसको फिर आपका निकाल देना है। इसको एक्सहेल करते वक्त में अपने को फिर अब ध्यान रखना है इस बात का, या एक्सहेल करने के पहले चलें इसको देख लेते हैं। माउथ को आपने बंद किया, अब अल्टीमेटली आपकी जो थ्रोट वगैरह है इसके रीजन को आपने कॉन्ट्रैक्ट किया, पीछे की तरफ में टाइट किया एकदम। उसके बाद में धीरे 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 आपने दोनों नॉस्ट्रल्स वगैरह की मदद से स्मूथली जो है यूनिफॉर्म मैनर में ब्रेथ को लेना शुरू किया है, जब तक आपका ब्रेथ ने आपके थ्रोट और हार्ट वगैरह के पूरे रीजन को भर नहीं दिया। इनहेलेशन करते वक्त में वही बात जो मैंने कही थी कि एक खास तरीके की पेक्यूलियर साउंड वगैरह क्रिएट होती है, क्योंकि आपने एकदम यहाँ पूरा का पूरा पोर्शन वगैरह जो है टाइट कर रखा है, इसके चलते आपका जो ग्लॉटिस वगैरह है वो पार्शियली थोड़ा सा क्लोज हो जाता है।
अब ये जो साउंड आएगा आपका, ये आएगा तो जरूर, मगर इसको अपने को ध्यान रखना है कि माइल्ड होना चाहिए और यूनिफॉर्म होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जब ले रहे हैं सांस तब बहुत तेज है, उसके बाद फिर कम हो गया, फिर तेज हो गया, ज्यादा इस तरीके की चीजें नहीं होनी चाहिए। आपका ये साउंड एक तो माइल्ड होना चाहिए, दूसरा यूनिफॉर्म होगा। इसके बाद साथ साथ ये कंटिन्यूअस होना चाहिए, जब तक फिर श्वास ले रहे हैं तब तक फिर ये आपकी आवाज वगैरह जो है आनी चाहिए, ये साउंड वगैरह क्रिएट होना चाहिए। Expand the chest while inhaling, जब आप जितना चाहें अपना जो इनहेल करते वक्त में चेस्ट को जितना चाहें उतना एक्सपेंड करें। उसके बाद में slowly exhale through the left nostril, इसके बाद में अपना जो सीधा वाला नॉस्ट्रिल है इसे बंद करें और जितनी भी श्वास वगैरह ली थी फिर आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल वगैरह से उसको एक्सहेल कर देना है, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से निकाल देना है। ब्रीथ। अब ये जो प्रक्रिया वगैरह है इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है उज्जयी pranayama. ऐसे बैठकर श्वास वगैरह अंदर ली, गले को टाइट करने के बाद में एक अजीब सी आवाज के साथ, उसके बाद फाइनली आपका लेफ्ट नॉस्ट्रिल, आपका राइट नॉस्ट्रिल बंद किया और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सारी की सारी श्वास वगैरह को छोड़ देना है। सांसें कितनी भरनी है, थ्रोट से लेकर हार्ट तक, चेस्ट तक, सब कुछ जो है आपका एयर से फिलअप हो जाना चाहिए। डूज एंड डोंट्स में सबसे पहली चीज जो अपने को करनी है, ब्रीथिंग जो है वो डीप होनी चाहिए, स्लो होनी चाहिए और लॉन्ग होनी चाहिए। ये नहीं कि जल्दी से सांस ले ली, ऐसा नहीं, धीरे से सांस लेनी है, बहुत स्लोली लेनी है, बहुत डीप सांस लेनी है। पहली चीज, किसी तरीके का हार्श साउंड आपको इनहेलेशन करते वक्त में नहीं निकालना है। एक आपका इस तरीके की हार्श साउंड्स वगैरह यहां पर नहीं आने चाहिए। उज्जयी pranayama का देखिए बेनिफिट्स वगैरह की बात की जाए, सबसे पहले तो आपका जितना भी दिमाग की गर्मी वगैरह होती है, हीट वगैरह जो होती है, वो उसको बाहर लेकर जाता है और मन को एकदम जो है शांत रखता है, कूल रखता है। इसके अलावा आपका जो भी अगर बलगम वगैरह इकट्ठा हो रहा है थ्रोट वगैरह में या इस तरीके की कोई चीज़ें वगैरह हो रही हैं तो उनसे बचाता है। फ्लेगम वगैरह जो है वो निकाल देता है, पल्मोनरी डिसीजेज वगैरह जो है उससे आपको बचा के रखता है। इसके अलावा डिफिशिएंट इनहेलेशन वगैरह जो हो रहा है ऑक्सीजन का, उसके चलते अगर कोई समस्या आती है, ज़्यादा मात्रा में अगर आप इनहेल नहीं कर पा रहे हो, सफिशिएंट मात्रा में अगर ऑक्सीजन नहीं जा रही है तो उससे बचाता है। कार्डियक डिसीजेस वगैरह जो है, दिल से रिलेटेड जो समस्याएं वगैरह है, उनसे आपकी जो है रक्षा करता है। इसका अगर रेगुलर प्रैक्टिस वगैरह करेंगे तो कहीं ना कहीं फेलिंग से रिलेटेड जितने भी आपके डिसीजेस वगैरह होते हैं उससे प्रैक्टिशनर की रक्षा ये करता है। डीजनरेशन वगैरह से बचाता है, dyspepsia, dysentery, enlarged spleen, cough, fever, इन सारी चीजों से बचाता है। और एक और चीज है, कार्डियक अरेस्ट आने की संभावनाएं काफी ज्यादा कम हो जाती हैं। हर कभी जो हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट की आप जो बातें सुन रहे हैं, इससे जो है सामने वाला बचा रहता है, काफी हद तक उसकी इससे सुरक्षा हो जाती है। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to end of today's session. आज का जो अपना सेशन था इसमें हम लोगों ने pranayama के बारे में बातचीत कर कर ख़त्म करी है। अब नेक्स्ट जो अपना सेशन रहेगा उसमें हम लोग जो बंध होते हैं, जिसे इंग्लिश में बंधास भी बोला जाता है, उनके बारे में बात करेंगे कि बंध क्या होते हैं, कैसे लगाए जाते हैं और इनका क्या फ़ायदा होता है। मगर वो सारी की सारी बातचीत नेक्स्ट सेशन में। आज का सत्र यहीं पर समाप्त करते हैं। समाप्त करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि magnet brains का जो कंटेंट है, जो आप exclusively hundred percent free of cost देख सकते हैं, इसको एक्सेस करने के तीन मोड्स हैं। या तो आप इसे हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, या आप इसे हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं, या फिर आप इसे हमारे ऐप पर देख सकते हैं, डाउनलोड कर कर हमारे ऐप को प्ले स्टोर वगैरह से।
आप इसको आप मोबाइल फ़ोन पर चला सकते हैं, टैबलेट पर चला सकते हैं, लैपटॉप पर चला सकते हैं, पीसी पर चला सकते हैं, जहाँ पर भी चाहें आप इसको एक्सेस वगैरह कर सकते हैं। तो इसका जितना हो सके उतना बेनिफिट उठाएं। यहाँ पर आपको सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। C B S E English Hindi medium board से का रिलेटेड कंटेंट हो, स्टेट बोर्ड का कंटेंट हो कंटेंट हो N T S C, C U E T, U P S C, I I T, J E E, जो भी कंटेंट वगैरह हो, सारा का सारा कंटेंट आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। तो जितना हो सके इसका बेनिफिट उठाएं, जितना हो सके इससे अपने प्रिपरेशन वगैरह को इन्हांस करें, दूसरों को भी इसके बारे में बताएं और सफलता और तरक्की के रास्ते पर आगे चलते रहें। इसके अलावा अगर आपका कोई फीडबैक है, अगर आप कोई और बात हमसे शेयर करना चाहते हैं, कोई और बात अगर आपके मन में है जो आपको लगता है हमें बताई जाना चाहिए, आप हमसे कनेक्ट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स वगैरह पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक पर, आपका इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, व्हाट्सएप के जो ग्रुप्स बने हैं इन पर, टेलीग्राम पर वगैरह वगैरह, इन सारी जगहों पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं एंड आप हमें मेल भी कर सकते हैं and we will be very happy to listen from you. तो जितना हो सके magnet brains का बेनिफिट उठाएं, हमसे हर तरह से जुड़ें, जितना हो सके दूसरे लोगों में भी इसका प्रचार प्रसार करें, प्रिपरेशन को एनहांस करें, सफलता और तरक्की के रास्ते पर आगे चलते रहें। इसी नोट पे calling it the day and concluding the session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, जय हिंद।